Outdoor games. Games that are played outside are called outdoor games. अब जिन गेम्स को, जिन खेल को हम अपने घर के बाहर खेलते हैं, उनको हम बोलते हैं आउटडोर गेम्स। जैसे कि ये बच्चे यहाँ पर वॉलीबॉल खेल रहे हैं, ये बच्चे यहाँ बॉल से खेल रहे हैं, तो ये हमारे ऐसे गेम्स हैं जिनको हम घर के बाहर खेलते हैं। Other than outdoor games, there are many outdoor activities that we do for recreation. अब आउटडोर गेम्स यानी कि बाहर खेल खेलने के अलावा भी बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं। एक्टिविटीज़ यानी कि ऐसे काम होते हैं जिनको हम अपने इंजॉयमेंट के लिए करते हैं। जैसे कि Neha and her family go for a picnic every month to spend time with each other. अब नेहा और उसकी फैमिली हर महीने में एक बार अपनी फैमिली के साथ पिकनिक पर जा पिकनिक पर जाते हैं ताकि वो टाइम स्पेंड कर सके। Rohan and his family go out for movies. Rohan और और उसकी फैमिली मूवी देखने के लिए जाते हैं। Games in the past and present. अब वो गेम्स जो पहले खेले जाते थे और जो अब खेले जाते हैं। Over the years there has been a change in the kinds of games people play. अब बहुत सालों से, मतलब कि पिछले कुछ सालों से काफ़ी चेंज आया है कि लोग कैसे कैसे तरह के गेम खेलना पसंद करते हैं। Recreational activities have also changed over time. और हर किसी की अपनी इंजॉयमेंट करने वाली एक्टिविटी भी चेंज हुई है। Support sorry sports such as gilli danda, pittu and kancha were much more popular in earlier times as compare to now. अब पहले के टाइम में बच्चे जो थे गिल्ली डंडा खेलना, गिल्ली डंडा एक गेम होता है जिसके अंदर हम स्टिक के साथ नीचे एक बेल जैसी होती है इस शेप की, जिसको हम ऐसे एक तरफ से हिट करते हैं तो ये हवा में उड़ के आती है और फिर हमें इसे स्टिक से हिट करना होता है। पिट्ठू यानी कि ऐसे बहुत सारे स्टोन्स लगा देना, फिर उसके बाद दो टीम होती है, एक टीम बॉल से स्टोन्स को गिराती है, दूसरी टीम उन्हें कैच करती है और फिर स्टोन्स को उन्हें नहीं लगाने देती। और कंचा, ये सब गेम पहले के टाइम पे बहुत पॉपुलर हुआ करते थे। Pittu involves a ball and a pile of flat stones which are stacked on top of each other. अब पिट्ठू में क्या होता है कि फ्लैट स्टोन्स लेते हैं और उनको एक के ऊपर एक करके लगा देते हैं, स्टैक कर देना यानी कि ऐसे उनको एक के ऊपर एक लगा देना और उसके बाद हम उन्हें बॉल से हिट करते हैं। Kancha or marbles is still a popular game among kids in rural areas. अब कंचा, जैसे कि ये कंचे होते हैं, ये ग्लास के बने होते हैं जिससे बच्चे खेलते हैं, या मार्बल्स भी बोलते हैं, ये अभी भी पॉपुलर गेम है रूरल रूरल एरियाज यानी कि जो गांव वगैरह हो गए उन एरिया में बच्चों के अमंग ये अभी भी पॉपुलर है, वहाँ बच्चे ये गेम खेलते हैं। The game is played with round glass marbles. अब जो गेम होता है वो गोल गोल कंचों से खेला जाता है।
And the motive is to collect as many marbles as possible by shooting and striking other marbles with the ones you have. अब इस गेम के अंदर मोटिव क्या होता है, यानी कि हमारा मकसद क्या होता है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा कंचे अपने पास लाने हैं। जैसे कि हमें ये बच्चा ये फिंगर से ये कंचा मारेगा तो, तो जिन जिन कंचों पर हिट होगा वो कंचे इसके पास हो जाएँगे। तो ऐसे करके इनको अपने पास उन मार्बल्स को इकट्ठा करना है। Gilli danda is played with a gilli, a small piece of wood reduced on both side. Gilli danda को हम गिल्ली के साथ खेलते हैं, जो एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा होता है, जैसे कि ये जो दोनों तरफ से छोटा होता है, यानी कि दोनों तरफ से तो पतला सा होता है। एंड अ डंडा और एक स्टिक डंडा, a large piece of wood that is use to hit gilli, एक बड़ा सा टुकड़ा होता है वुड का जिससे हम गिल्ली को मारते हैं। In recent times many electronic games such as video games and computer games have gained popularity. अब आजकल के टाइम में जो इलेक्ट्रॉनिक्स गेम होते हैं, यानी कि जो बिजली से गेम चलते हैं, जैसे कि वीडियो गेम या कंप्यूटर गेम आजकल बहुत पॉपुलर है। जैसे कि हमें पता है, हम भी खेलते हैं तो हम सबको पता होगा कि हम कंप्यूटर में गेम खेलते हैं, गन वाला कोई गेम खेलेंगे, या जैसे रिमोट रिमोट होता है, ये हमारा वीडियो गेम होता है जिसके अंदर रिमोट से हम टीवी में गेम चलता है और रिमोट से हम हिट करते हैं। तो a game in which the player controls moving pictures on a screen by pressing buttons is called a video game. अब एक गेम जिसके अंदर प्लेयर, प्लेयर यानी कि खिलाड़ी जो खेल रहा है, सपोज मैं खेल रही हूँ तो मैं जो भी चीज़ हमारी स्क्रीन पर आ रही है, कोई भी पर्सन आ रहा है या फिर कोई भी जैसे गन है, तो मैं उसको अपने इन रिमोट के बटन से कंट्रोल करती हूँ कि मुझे आगे जाना है, पीछे जाना है, शूट करना है, तो वो सब बटन की वजह से होता है। उसको हम बोलते हैं वीडियो गेम, क्योंकि टीवी पर चल रही है वीडियो और हम रिमोट कंट्रोल से उसे करते हैं कंट्रोल, तो उसे बोलते हैं video game. A game that is played on a computer in which the pictures that appear on the screen are controlled by pressing keys. अब वो गेम जिसको हम कंप्यूटर पर खेलते हैं, जिसके अंदर जो पिक्चर्स हमारी, पिक्चर्स यानी कि जो फोटोज़ हमारी स्क्रीन के ऊपर आती हैं, उनको हम कंट्रोल करते हैं इस रिमोट पे बटन को प्रेस करने से और मूविंग अ जॉयस्टिक। जॉयस्टिक क्या होता है, जैसे कि ये है, ये जॉयस्टिक होती है, ये एक बटन जैसा होता है जिसको जिसको हम आगे पीछे लेफ्ट राइट मूव कर सकते हैं ताकि हम सामने स्क्रीन पे अपने पिक्चर को कंट्रोल कर सकें। Is called a computer game, इसको हम कंप्यूटर गेम बोलते हैं।
Some video games have joysticks as well. कुछ वीडियो गेम्स के अंदर जॉयस्टिक्स भी होती हैं। These days mobile games have become popular. अब आजकल मोबाइल गेम्स भी बहुत पॉपुलर हो गए हैं, जैसे कि हम सबको पता है सबसे फेमस गेम है पबजी, तो वो भी हम खेल सकते हैं। तो ये सारे हमारे मोबाइल गेम्स हैं जो आजकल की जनरेशन के बच्चे बहुत खेलते हैं। We should not play games on mobile screen for a long time. हमें अपनी मोबाइल स्क्रीन पर, अपने फ़ोन पर ज़्यादा समय के लिए गेम्स को नहीं खेलना चाहिए। We must reduce our screen time. हमें अपना स्क्रीन टाइम को रिड्यूस कर देना चाहिए, यानी कि जितना ज़्यादा हम इन सब चीज़ों के आगे बैठेंगे हमारी आंखें ख़राब हो सकती हैं और सर दर्द भी होता है। Spending too much time looking at a screen is not good for the eyes. यही बात मैंने अभी बोली कि अपना ज़्यादा टाइम इन सब चीज़ों पे स्क्रीन पर फोकस करने में अगर हम लगाते हैं तो हमारी आँखों में, आँखों के लिए अच्छा नहीं होता है, उससे हमारी आँखों पर स्ट्रेस पड़ता है और कमज़ोर भी होती हैं।